आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत युवा पत्रकार से। इन्होंने बहुत एक अहम स्टोरी की है रिपोर्टर्स कलेक्टिव में। ये एक ऐसी स्टोरी है जिसे पढ़ा जाना, समझा जाना बेहद ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इससे यह पता चलता है कि ट्रोल आर्मी कैसे काम करती है। जो ट्रोलिंग होती है, कुछ भी आप लिखते हैं उस पर कौन सी मशीनरी है, वह क्यों और कैसे एक्टिव होती है और आपका जीना हराम करती है, इसकी पड़ताल बहुत अलग-अलग चरणों में यह स्टोरी करती है। यह स्टोरी बहुत ही ज़रूरी स्टोरी है तमाम मीडिया के साथियों के लिए और उन तमाम लोगों के लिए जो ये चाहते हैं कि लोकतंत्र में अभिव्यक्ति की आज़ादी बनी रहे। इस स्टोरी को करने वाली एक किरदार हमारे साथ हैं, उनका नाम है सृष्टि। सृष्टि, NewsClick में आपका स्वागत है। आपकी जो स्टोरी है, जो रिपोर्टर्स कलेक्टिव के ज़रिए हमारे सामने आई है, मुझे लगता है ये बहुत अहम स्टोरी है। पहली बार हिंदू IT cell कैसे काम कर रहा है, इसे आप लोगों ने तमाम और साथियों के साथ मिलकर सामने लाई और आपका खुद का जो अनुभव रहा है, आपके ऊपर एफआईआर हुई, उसके बाद आपने पूरा खोजना शुरू किया। थोड़ा ये बताइए कि कितना समय लगा और कैसे हिम्मत मिली? काफ़ी डर गए होंगे आप, तो बहुत नौजवान हैं।
तो जो आपने कहा कि स्ट्रेंथ कैसे मिली, तो आ, मैं इसका क्रेडिट रिपोर्टर्स कलेक्टिव को देना चाहूँगी। इस स्टोरी के ऊपर हम आ, काम कर रहे हैं फॉर मोर देन सिक्स और सेवन मंथ्स नाउ.
तो छः सात महीने से इस स्टोरी पे काम हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, तो आ, जैसा कि आप जानते हैं तो इस पे स्टोरी पे मेरे साथ काम किया है श्री गिरीश जलिहाल, जो कि मेरे साथ एक को ऑथर हैं, along with him mister Nitin Sethi and mister Kumar Sambhav Srivastava. इन लोगों से मैंने अपना स्टोरी का आइडिया डिस्कस किया था uh, पिछले साल after I got trolled and after they supported me, and तब से uh, कह सकते हैं जुलाई अगस्त ऑनवर्ड्स, अगस्त के बाद से uh, हम इसके ऊपर पड़ताल कर रहे हैं, हम इसके ऊपर इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि किस तरीके से ये लोग काम करते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं। ये स्टोरी पॉसिबल नहीं होती अगर नितिन जी और संभव जी और गिरीश जी नहीं होते।
कि ये आपका एक ट्वीट था जिस पर सारा का सारा हंगामा हुआ, जिसको बताया गया कि वो भगवान कृष्ण के खिलाफ ट्वीट है, और ये कब से हुआ और उसके बाद नौकरी क्यों गई?
जैसा कि इस स्टोरी में भी मेंशन किया जाता है कि ये जो हिंदू IT cell है ये आपके शब्दों को आउट ऑफ कंटेक्स्ट पोर्ट्रे करता है। तो जो मेरी ट्वीट थी वो एक एक्टिव ट्वीट नहीं थी, ऐसा नहीं था कि मैं ट्वीट कर रही थी, वो एक रिप्लाई था। वो एक रिप्लाई था एक और ट्विटर हैंडल को about a Netflix movie called Krishna and his Leela. It was in context of that, but इसका पूरा कंटेक्स्ट जो है शेयर नहीं किया गया। बिना पूरा कंटेक्स्ट शेयर किए हुए, बिना मुझे पूछे हुए कि इसका मतलब क्या है, क्या इसका, क्या मैं डेलिबरेटली मैलिशियसली इंटेंशन है।
क्या इससे पहले भी किसी आपके ट्वीट पर कितने कितने फॉलोअर्स आपके ट्वीट पर थे, ट्विटर हैंडल पर आपके थे?
कभी भी I think बहुत कम फॉलोअर्स थे, वो अकाउंट तो मैं डिलीट भी कर चुकी हूँ। And I was just a city reporter, मैं बहुत ही लोकली, uh, मैं ज़्यादा ट्वीट भी नहीं करती थी, you know it was a very, it was I I was not very popular और एनीथिंग ऑन ट्विटर, मतलब बहुत कम फॉलोअर्स थे, मुझे तो याद भी नहीं है। जो वो ट्वीट ट्वीट का रिप्लाई था that was I think retweeted eleven और twelve time, I don't remember number, but it was just in two digits. उसके बाद वो ट्वीट डिलीट कर दी गई थी, तो it could not reach out many people as perceived. Hindu IT cell ने उसका स्क्रीनशॉट शेयर किया, that screenshot reaches reach the people. So it was not me who actually propagated that message, it was those people who actually.
Hindu IT cell story में एक और महिला का जिक्र है जिन्होंने तीज पर वीडियो डाला था एक एक मिनट कुछ सेकंड का, और उनके खिलाफ भी इसी तरह से लोग उमड़े थे। तो ये जो सारे नरेशंस थे ये आपने कैसे जुटाए? और
मैम जैसा कि मैंने कहा कि हम इस स्टोरी के ऊपर काम कर रहे थे कुछ सिक्स टू सेवन मंथ्स से, तो उस पॉइंट पे भी ये लोग हरास कर रहे थे लोगों को, you know they were targeting these people. So I was very keenly observing this. So एक बहुत इम्पॉर्टेंट uh, बात जो मैं दर्शकों को भी बताना चाहूँगी और आपको भी बताना चाहूँगी वो ये है कि ये स्टोरी मैंने इसलिए नहीं की because मुझे इस IT cell ने टारगेट किया था। फिर um, तभी मैंने अपने बारे में भी स्टोरी में कुछ नहीं लिखा है। अगर आप इसे पढ़ेंगे तो there is just one, एक ही लाइन है जिसमें मैंने डिस्क्लोज़ किया कि हाँ मुझे भी इसी IT cell ने ट्रोल किया था, परंतु मैंने ये स्टोरी इस IT cell के लिए इसलिए की है because I felt very curious as a journalist. मेरे अंदर एक बहुत क्यूरोसिटी थी कि कैसे ये फंक्शन करते हैं, how do they find people और सिमिलर पैटर्न में कैसे ट्रोल करते हैं। इनफैक्ट अगर आप स्टोरी पढ़ेंगे तो आप उसमें ये भी पाएंगे कि उस पर्टिकुलर स्टोरी में जो ट्रोल्स हैं, जो ह्यूमिलिएटिंग वीडियो बनाई जाती है लोगों के लिए, even that humiliating video is also identical. जो आप सुष्मिता सेना के ट्रोल्स की देखेंगे, सो अभी यूट्यूब ने उनको सस्पेंड कर दिया है, but we still have the videos with us.
जी।
So अगर आप वो वीडियोस देखेंगे तो उसमें आप पाएंगे कि even that troll is similar. So आप समझ सकते हैं किस हिसाब तक ये पूरी मशीनरी जो है वो सेटअप की गई है। मतलब आप शुरुआत से जब से उस इंसान को आप ढूंढते हैं तब से एंड तक it's there. So overall that made me very curious as a journalist. And
तो पहले क्या आपने अपने तरफ से ही शुरू किया या आ, तो ये कैसे स्टोरी का आइडिया कैसे आया कि इस पे स्टोरी की जा सकती है?
सो जब uh, मुझे ट्रोल किया जा रहा था तो मुझे काफ़ी डायरेक्ट थ्रेट्स मिल रही थी, रेप थ्रेट्स।
जैसे क्या क्या थ्रेट्स थी, क्या-क्या धमकियां दे रहे थे आपको? ये धमकियां भी वैसे ही हैं सबको जैसे मिलती हैं या कुछ अलग ढंग की थी?
अ, हाँ, वैसी ही है, काफ़ी सिमिलर है। सो, एक जो धमकी थी जिससे मेरा बहुत दिल दहला था वो अ, धमकी नहीं थी, एक्चुअली एक एडवाइस थी। एंड uh, एक पर्सन ने मुझे ट्विटर पे इनबॉक्स करके बोला कि please stay safe, I know they are not going to spare you. उसके थोड़े टाइम बाद मुझे मैसेज किया कि they know your address, change your house immediately. उसके थोड़े टाइम बाद एड्रेस किया कि they know that address also, phone number अपना स्विच ऑफ कर लो। So all of these things, you know, मतलब in a way in which tone it was said, it was very real.
Hmm hmm.
And काफ़ी सारी डायरेक्ट थ्रेट्स थी where people were actually asking where I live, people were actually asking कि मेरे पेरेंट्स कौन हैं, वो क्या करते हैं। They also dig out social media profiles of my father, my mother. I had to ask them to deactivate that as well. मेरी सब तक पहुंच गए, मेरे होम टाउन तक पहुंच गए।
बस अब तक पहुंच गए वो लोग। कितने कितना टाइम लगा?
Matter of a few hours, कुछ घंटे बस।
कुछ ही घंटे में। लेकिन नौकरी क्यों गई? आप तो हिंदुस्तान टाइम्स में नौकरी करती थी, इसका नौकरी से क्या रिश्ता था?
Basically, Hindu IT cell targets, uh, they know what are the soft targets. So what they will do is, because they say that uh, they want to teach the other person a lesson. So lesson कैसे टीच कर सकते हैं? या तो उनको जेल पहुंचा सकते हैं, या तो they will target the occupation of the person, they will target each and every identity of that person.
hmm.
Uh, तो जहाँ पे मैं काम करती थी वहाँ पर they started tagging that organization in the tweets. So that is how they got to know about it. Otherwise मैंने खुद से उनको इन्फॉर्म कर दिया था पहले, before they could tell. I told them that there is this kind of trolling that is happening.
तो क्या उन्होंने कोई मदद की आपकी?
Um, उस पॉइंट पे तो मैम कोई मदद नहीं की, पर मैं इस बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करना चाहूँगी because it's a difficult thing for me.
हम्म हम्म हम्म। Hmm.
And overall despite everything I respect them, but अभी socio political situation of India is such that nobody is actually you know, कोई भी इतना जोखिम उठाने को तैयार नहीं है।
कोई इतना जोखिम उठाने को तैयार नहीं है।
अगर आप मेरी स्टोरी पढ़ेंगे तो मैंने उसमें और भी आउटलाइन किया, जैसे एक आसिफ खान करके एक पायलट थे गो एयर के साथ, I think, और I am not sure which airline, but I think Go Air, जिनके बारे में मैंने लिखा है, तो वो एक्चुअली उनका एक्चुअल ट्विटर प्रोफाइल भी नहीं था, but that started trolling, not by this cell but some other cell, and because of that trolling that airline actually suspended him from work. And then later on he clarified that he is not even that person. Do you understand the pressure which is there? So overall, uh, you know, when thousands of tweets are actually coming after you, and I, I think that the organization should stay strong, but, uh, eventually, uh,
hmm.
ऐसा होता नहीं, ऐसा होता नहीं।
ऐसा होता नहीं है। Living in a practical world ऐसा होता नहीं है।
हम्म।
That is why at such a time organisations like Reporters Collective are very crucial, and organizations which are uh, digitally backed or organizations which have, as they say, a spine, they are very crucial because they give enough uh, support to the journalists.
ये जो स्टोरी है, इस स्टोरी से क्या आ, सामने आप और आपके जो को ऑथर हैं वो क्या लाना चाहते हैं?
इससे I think uh, मैं और मेरे को ऑथर बस एक ही चीज़ लेकर आना चाहते थे कि इनका मोडस ऑपरेंडाई क्या है, वो किस तरीके से काम करते हैं, किस तरीके से लोगों को फाइंड करते हैं, क्या चीज़ है। Because ये समझना ज़रूरी है। एट टाइम्स हम समझते हैं कि फ़लाना आदमी ने फ़लाना चीज़ बोली तो उसके साथ जो हुआ वो सही हुआ, बट बीच में काफ़ी सारे और स्टेप्स भी हैं। We also wanted to bring out that at times what we what pers you know जो दिखता है वो होता नहीं है। So most of it is politically motivated that we wanted to bring out. And also one of the very important things जो हम लेकर आना चाहते थे सामने वो ये है कि that as they say that freedom of speech is not absolute, you know, but freedom of speech को भी किस तरीके से abuse किया जा रहा है, that also we wanted to bring out. So in this particular story we also mention about certain laws which are there, which are being used, and how they are misused, and uh, what are the reasons for that, why they are called the blasphemy laws of India, and why they can't be repealed, और या फिर उनकी constitutional validity क्या है.
hmm hmm.
So we also talk about that. Um, we also talk about how there is,
Hindu IT cell कितना मजबूत है?
I think काफ़ी मजबूत है। And so I would say that I was, मैं तो एक छोटी मछली थी उनके लिए, मैं इतनी बड़ा टारगेट नहीं थी। उन्होंने कुणाल कामरा को भी uh, किया है ट्रोल, uh, उन्होंने दीपिका राजावत जो हैं, जो कथुआ रेप केस में लॉयर रह चुकी हैं, उनको ट्रोल किया है। उसके अलावा सैनिटरी पैनल्स में जो कार्टूनिस्ट हैं उनको भी उन्होंने ट्रोल किया हुआ है। There are many cartoonist जिनको ट्रोल करते हैं। एंड uh, मतलब there is a long list of people, even Munawar Faruqui uh, जिनको जेल किया गया था अभी recently without even having any evidence.
हम्म। उन्होंने उन्होंने तो परफॉर्म ही नहीं कर पाए थे वो। हम्म।
Yes, so उनको भी uh, इस पर्टिकुलर IT cell ने ट्रोल किया था। So I was relatively an unknown person for them, you know, I was not someone who was very important person, but one of the person who who is actually regularly trolled by them. So he told me without coming on record that the reason why they troll people like me or people like Sushmita Sinha or people like who are not very popular, who do not have much support, because यहाँ पे action बहुत easily हो जाता है. You know, if they will troll Kunal Kamra, so there there won't be many much uh, severe action. But हमारे cases में because there is no major social support, there is no support which people won't even know about us कि ऐसा हुआ है। जैसे बहुत सारे लोगों ने मुझे ये बताया कि they did not even know कि सुष्मिता के साथ इतना सब कुछ हुआ था।
हम्म हम्म।
So uh, That is why uh, these people, that is why we are an important target for them, because they can easily get that reaction.
एक जो आखिरी सवाल, आप, आप बहुत नौजवान हैं, जो बीजेपी या हिंदू IT cell के लोग हैं, बीजेपी IT cell या बाकी जो राइट विंग ग्रुप्स चलते हैं, अनगिनत नामों से चलते हैं, इनमें जो लोग काम करते हैं वो भी बहुत नौजवान हैं, बहुत कम उम्र के लोग हैं। और ये आप कैसे देखती हैं कि जो नौजवान है वही दूसरे नौजवानों को टारगेट कर रहा है, या इतनी इलॉजिकल बातें, मतलब जो वो तीज वाली है जिसपे बहुत सिंपल सा वीडियो है, आपका वाला जो ट्वीट था वो जब आ, मैंने देखा तो मुझे कुछ समझ ही नहीं आया कि इसमें क्या इतना हंगामा हो सकता था। तो ये कैसे देखती हैं कि क्या नौजवान का एक सेक्शन आपस में बटा हुआ है?
मैम, जैसे at times what I see, I think I I will take it back to upbringing, and despite the fact कि आपकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी क्या है, डिस्पाइट द फैक्ट कि आप किस लीडर को सपोर्ट करते हैं, डिस्पाइट द फैक्ट दैट आप किस पॉइंट से, किस जगह से बिलोंग करते हैं, I think one of the very important thing we individual should respect is humanity. अगर आपको मान लेते हैं कि आप मेरी बात से या किसी और की बात से हर्ट हुए हैं, तो इसका मतलब आप ये नहीं है कि आप ज़बरदस्ती मुझे भी हर्ट करेंगे। ठीक है, आप मुझे आके बता सकते हैं कि सृष्टि आपकी ये चीज़ हमें अच्छी नहीं लगी, I will apologise for that, I apologise for that tweet also, an unconditional apology. And uh, so one of the very important thing is that we should always keep in mind humanity. So वो I think upbringing से आती है, and despite the fact कि आपकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी क्या है, आप कहाँ से है, क्या है।
आ, आगे कामकाज करने में कुछ योजना बना रखी है?
मैम अभी तो I want to do some stories which are actually long form stories like this. मुझे रिसर्च करने में काफ़ी अच्छा लगता है, तो I am also interested in research projects and academics भी काफ़ी पसंद है। सो आई थिंक एक जो बहुत इंपॉर्टेंट बात uh, मैं कहना चाहूँगी, and this is one of the most crucial things in this entire process, that I have learned that I really love journalism, I love reporting, I love telling stories. So in this process, even when जब मैं पीछे मुड़ के देखती हूँ और मैं देखती हूँ कि मैं कैसे सर्वाइव कर गई इस चीज़ को, तो मुझे लगता है this is the just love of the journalism.
चलिए, बहुत बहुत बधाई हो और आप पत्रकारिता में लंबा समय निकालें, इस शुभकामना के साथ शुक्रिया।
Thank you ma'am.